किसी भी सैमसंग एम सीरीज़ में Hotspot Problem Solved Kaise Kare. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है हॉटस्पॉट के रिलेटेड में प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। ठीक है, हॉटस्पॉट के रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम आ जाए तो यहाँ पे दोस्तों जैसे कि मान लीजिए आपके हॉटस्पॉट को कोई कनेक्ट नहीं कर पा रहा है, कोई आपके हॉटस्पॉट को देख नहीं पा रहा है, या फिर आपके हॉटस्पॉट ऑन नहीं हो रहा है, या फिर किसी भी तरह के प्रॉब्लम, किसी भी तरह का इशू हो सकते हैं। तो सारे सॉल्यूशन के लिए आप इस वीडियो को देखिए और सॉल्यूशन को फॉलो करें, प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करते हुए bell icon को क्लिक करें। और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। ठीक है, किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर हॉटस्पॉट कनेक्शन पे कुछ भी प्रॉब्लम आते हैं तो आप दोनों ही डिवाइस को रिस्टार्ट करके देख सकते हैं। उसके बाद दोबारा से हॉटस्पॉट को ऑन कीजिए और कनेक्ट करने की कोशिश कीजिए। अगर सॉल्व हो जाते हैं प्रॉब्लम, कनेक्ट हो जाते हैं तो ठीक है। अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो जाइए अपने मोबाइल की सेटिंग पर और दोस्तों अपना नेटवर्क को एक बार स्विच ज़रूर कर लेना। ठीक है, लेकिन नेटवर्क स्विच करें उससे पहले आप जाइए जनरल मैनेजमेंट पे और स्क्रॉल डाउन करके रीसेट पर क्लिक करें। रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर जाके सिम सेलेक्ट करना है और रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड भर देना है एंड then reset कर देना है। ठीक है, नेटवर्क सेटिंग को। इससे दोस्तों आपका लाइंस वगैरह क्लियर हो जाएगा। कनेक्शन पे जाए, मोबाइल नेटवर्क को सेलेक्ट करें और नेटवर्क को स्विच कीजिए बिटवीन थ्री जी एंड फोर जी। ठीक है, तो यहाँ पे नेटवर्क को स्विच आपको करना है। साथ ही साथ दोस्तों अगर नेटवर्क काफ़ी ख़राब है तो नेटवर्क ऑपरेटर पर जाके आप इस बटन के मदद से नेटवर्क को मैनुअली या फिर ऑटोमेटिकली सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर ऑफ करते हैं तो आपको मैनुअल नेटवर्क मिलेगा, अगर ऑन करते हैं तो आपको ऑटोमेटिक मिल जाएगा। ठीक है, तो पहले आप अपने नेटवर्क को चेक करें, जो मैं यहाँ पर आपको कह रहा हूँ। अगर नेटवर्क के कोई भी प्रॉब्लम है तो आप ये सॉल्यूशंस कर सकते हैं। ठीक है, अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो आप दोस्तों सिम कार्ड को इजेक्ट करके इंसर्ट कीजिए। ठीक है, सिम को बाहर पे निकाल के आपको जो है उसको दोबारा से भर देना है, इंसर्ट कर देना है एंड then check कीजिए आपका नेटवर्क प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है, तो जब नेटवर्क प्रॉब्लम सॉल्व होगा तब जाइए कनेक्शन पे। उसके बाद दोस्तों आपको मोबाइल हॉटस्पॉट एंड टेथरिंग पर क्लिक करना है। मोबाइल हॉटस्पॉट में जाइए, ठीक है, पासवर्ड वगैरह चेक कीजिए। बैंड जो है वो दोस्तों यहाँ पे कॉन्फ़िगर में जाके आप चेंज करने की कोशिश करें। अगर आपके पास जो है फाइव जी सपोर्ट करते हैं, फाइव गीगाहर्ट्ज़ वगैरह, तो ठीक है। अगर नहीं कर रहे आपके फ़ोन पे भी सेम है तो दोस्तों टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ आप यूज़ कीजिए, क्योंकि दोस्तों कई सारे डिवाइसेस में काम नहीं करते ये। ठीक है, फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाला जो हॉटस्पॉट कनेक्शन है वो काम नहीं करते, तो उसकी वजह से शो भी नहीं करते उनके डिवाइसेस में। तो सबसे पहले आपको ये चीज़ चेक करना है। ब्रॉडकास्ट चैनल ऑटो पे होना चाहिए, ठीक है, MAC address, turn off hotspot, तो ये एक दोस्तों आप चेक कर सकते हैं, turn off hotspot when devices connected, ठीक है। तो आप इसको थोड़ा सा ट्वेंटी मिनट्स या फिर टेन मिनट्स आप सेट कर सकते हैं। हिडन नेटवर्क आपको दोस्तों यहाँ पे बंद करना है, ठीक है। उसके बाद सेव कर देना है, सारे सेटिंग सेव हो जाएगा। उसके बाद रिकनेक्ट करने की कोशिश करें, प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है तो ठीक है। अगर फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है तो कॉन्फ़िगर में जाए, सिक्योरिटी पर क्लिक करें और ओपन नेटवर्क सेलेक्ट करना है, ठीक है। पासवर्ड आपका रिमूव हो जाएगा, ओपन नेटवर्क सेलेक्ट करना है, उसके बाद सेव पर क्लिक करना है। सेव करने के बाद दोस्तों कनेक्ट करने की कोशिश करें, ठीक है। उसके बाद दोस्तों कम्प्लीटली प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा और आपका हॉटस्पॉट कनेक्टिविटी चल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों बेसिकली क्या होता है, कई बार आपके हॉटस्पॉट में पासवर्ड होने की वजह से काम नहीं करते हॉटस्पॉट, ठीक है, हॉटस्पॉट काम नहीं करते, तो पासवर्ड रिमूव करके देखिए, उसको बोलिए कनेक्ट करने के लिए, कनेक्ट हो जाएगा, चल जाएगा। आपका इंटरनेट कनेक्टिविटी आप ऑन रखिए, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे हॉटस्पॉट ओपन रहने से कई सारे लोग आपके नेटवर्क चुरा सकते हैं, बाद में काम हो जाने के बाद नेटवर्क पासवर्ड लगा देना, ठीक है। अभी दोस्तों यहाँ पर एक और सॉल्यूशन देखिए, अगर सारे सॉल्यूशन करके देखा फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है तो सॉफ्टवेयर अपडेट करके आप देख सकते हैं। सॉफ्टवेयर अपडेट करने से इस तरह के प्रॉब्लम जो रहते हैं वो फिक्स हो जाते हैं, ठीक है। तो आप भी सॉफ्टवेयर अपडेट करके देखें, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो अच्छी बात है। लेकिन उसके बाद भी अगर आपको बाय एनी चांस कुछ भी प्रॉब्लम आते हैं हॉटस्पॉट के रिलेटेड, तो जाइए जनरल मैनेजमेंट पे, रीसेट पर क्लिक करें, फैक्ट्री डेटा रीसेट यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। फैक्ट्री डेटा रीसेट सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद रीसेट बटन पे क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड भर देना और उसके बाद फैक्ट्री डेटा रीसेट हो जाएगा और लास्टली आपका प्रॉब्लम सॉल्व। तो जितने भी पॉसिबल सॉल्यूशन थे दोस्तों मैंने इस वीडियो में आपको दे दिया है, तो आप स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन को फॉलो करते जाइए, ठीक है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.